नमस्कार दोस्तों, अभी हमने कुछ सब्जियां उगाई हुई हैं। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने अपने बगीचे में या छत पर बैगन, भिंडी, लौकी, तोरई बहुत सारी सब्जियां ग्रो की हुई हैं। लेकिन हुआ क्या है कि पौधों की तो ग्रोथ चल रही है, लेकिन उन पे फूल नहीं आ रहे हैं या फूल आ रहे हैं तो गिर जाते हैं, फल नहीं बन रहे हैं, सब्जियां नहीं बन रही हैं। ये समस्या हमारे बहुत सारे दर्शकों को थी। तो आज इस video में हम इसी पर बात करेंगे और आपको विद रिजल्ट दिखाएंगे कि आप किस प्रकार से अपनी सब्जियों पर सब्जियां ला सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको हमारा ये video पसंद आए तो प्लीज़ इसे Like करना और कम से कम एक बार Share करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों, करना क्या है कि अगर आपके गमलों में सब्जियां लगी हैं तो उसमें पानी दे लीजिए और दो एक दिन का वेट कीजिए जिससे मिट्टी थोड़ी सी ड्राई हो जाए और सूख जाए। ग्राउंड में अगर आपने सब्जियां उगाई हुई हैं तो वहाँ भी ये प्रक्रिया आप अपना सकते हैं। आपको इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि केवल गमलों के लिए हम बता रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपने जहाँ भी सब्जियाँ लगाई हुई हैं और आपके साथ जो समस्या आ रही है, ये दोनों का समाधान करेगी।
दो से तीन दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे जो गमले की मिट्टी है उसमें अब नमी कम है, तो फिर आपको एक टूल लेना है, पेचकस या कोई नुकीली चीज़। इसकी सहायता से आपको अपने गमले में तकरीबन दो इंच तक की मिट्टी को निकाल देना है। दोस्तों, मिट्टी हम इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि हमारी सब्जियों को बहुत ज़्यादा फीड की ज़रूरत होती है, फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है, खासकर उस समय जब उन पर फल और फूल आते हैं। तो हम सबसे पहले इस मिट्टी को निकालेंगे और ध्यान रखिए इस मिट्टी को आपको इकट्ठा कर लेना है, इसे फेंकना नहीं है क्योंकि आगे आगे हम इस मिट्टी को काम में लेने वाले हैं। तो धीरे धीरे सावधानी से ऊपरी जो रूट्स हैं वो कट जाएं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, लेकिन जो हमारा पौधा है उसकी मेन जो मुख्य जड़ें हैं उन्हें नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। ये काम थोड़ा धैर्यपूर्वक करें, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है आपको और अच्छे तरीके से ध्यान रखिए कम से कम दो इंच तो मिट्टी आपको निकालनी ही है। तो मैं इस मिट्टी को निकाले लेता हूँ और ये प्रक्रिया आप केवल गमले में ही नहीं, ज़मीन पर जो पौधे लगे हैं वहाँ भी कर सकते हैं। वहाँ मिट्टी को आप एक तरफ कर दीजिए क्योंकि जब हम दोबारा इसे काम में लेंगे तो वो हमारे काम में आ जाएगी। मैं ये बैगन के साथ आपको करके दिखा रहा हूँ, आप इसे भिंडी पर अपना सकते हैं, लौकी पर, तोरई पर, करेले पर, किसी भी प्रकार की जो सब्जी आप गमले में लगाए हुए हैं वहाँ पर आप इस प्रक्रिया को फॉलो कर सकते हैं और ये ट्रिक्स सभी सब्जियों पर बराबर काम करती है। तो चलिए, हमने इस मिट्टी को इकट्ठा कर लिया है।
अब हुआ क्या कि हमने मिट्टी निकाल ली है और उसके बाद जो उस पर फालतू ब्रांचेस हैं, सूखी ब्रांचेस हैं या फिर कहीं से कुछ पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं, उन्हें तोड़ दीजिए। और फिर आपको लेनी है कंपोस्ट खाद। लगभग 100 से सवा सौ ग्राम कंपोस्ट खाद आपके पास होनी चाहिए। और जो हमने मिट्टी निकाली थी गमले में, उस पर एक तह बना देनी है लगभग आधा इंच मोटी कंपोस्ट की, वर्मी कंपोस्ट की या गोबर खाद की। अब आपने तह बनानी है। तह बनाने के बाद आपने जो मिट्टी निकाली थी पहले, उस मिट्टी से इसे ढक दीजिए, एक पतली सी लेयर फिर बनाइए। मैंने गोबर की एक लेयर बनाई और उसके ऊपर सॉइल, यानी कि जो हमने मिट्टी निकाली थी गमले में, उसकी हमने एक सॉइल लेयर बना दी है। थोड़ी सी खाद हम फिर लेंगे और फिर इसके ऊपर एक लेयर बनाएंगे। इसी प्रकार से आपने जो दो इंच मिट्टी निकाली थी, हम दो तीन लेयर बना देंगे, गोबर खाद की, सॉइल की, फिर गोबर खाद, फिर सॉइल, और आखिर में ऊपर सॉइल रखेंगे और उसे अच्छे तरीके से पीट कर मजबूत कर देंगे। इससे क्या होगा कि बरसात के समय जब भी बारिश होगी तो हमारी जो खाद है वो पानी के साथ बाहर नहीं बहेगी, वो मिसयूज नहीं होगी, डिस्ट्रॉय नहीं होगी। जो भी खाद है वो मिट्टी में अंदर रहेगी और धीरे-धीरे जब पानी जाएगा तो वो हमारे पौधे को मिल जाएगी। ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि मिट्टी से आपको इसे ढक देना है और मिट्टी को थोड़ा सा पीट देना है। और अब इसके बाद हम इसमें फुल वाटरिंग करेंगे। जो भी पौधे हैं आप इसमें फुल वाटरिंग कीजिएगा। पानी इतना दीजिएगा कि कम से कम जो दो इंच आपने मिट्टी खोदी है वो गीली हो जानी चाहिए, उसमें नमी आ जानी चाहिए। और उसके बाद इन पौधों को फुल सनलाइट में रखिए, शेड में बिल्कुल नहीं रखना है आपको।
तो दोस्तों लगभग सात आठ दिन बाद आप देखिए हर ब्रांच पे फ्लावरिंग शुरू हो गई है। और अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि अब आपको पानी थोड़ा कम देना है। जब फ्लावरिंग आ जाए तो वाटरिंग सीमित रखनी है। मैंने ये video यहाँ पर इसीलिए दिखा रहा हूँ, पौधा आप देख रहे हैं थोड़ा सा मुरझा रहा है, यानी कि वाटरिंग मैंने इसमें अभी सीमित कर दी है। और इसका फ़ायदा आप देख ही पा रहे हैं कि हमारे हर ब्रांच पर फूल बन गया है। ये 12 से 13 दिन बाद की अपडेट है दोस्तों। यहाँ देखिए जो फ्लावर्स बन गए थे अब वो फल में तब्दील हो रहे हैं। फ्लावर सूख रहा है और फल छोटे-छोटे जो है बनना शुरू हो गए हैं। तो हमें उम्मीद है video देखने के बाद जो आपकी समस्या थी कि फूल नहीं आ रहे हैं या फूल आ रहे हैं तो फल नहीं बन रहे हैं, उसका समाधान हुआ होगा। और आपको ये video अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे Like ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और कम से कम एक बार इसे Share करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई दुविधा है, कोई समस्या है तो आप बेझिझक हमें कमेंट कीजिएगा। आपके जो सवाल हैं उनके जवाब देने की हम पूरी कोशिश करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, कमेंट करके हमें बताइएगा ज़रूर कि ये video आपको कैसा लगा। तो धन्यवाद।